Hello friends, welcome to EDUZ. I am Dinkar Nath Mishra, faculty of English, और आपके सामने एक बार फिर लेकर के आए हैं क्लोज टेस्ट और डबल फिलर्स में पूछे जाने वाले कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड्स का एक्सप्लेनेशन। और ये सभी वर्ड्स जो हैं वो क्लोज टेस्ट और डबल फिलर्स के ऑप्शंस में दिए जाते हैं, जो कि बहुत ही कॉन्फ्यूजिंग है और कॉन्फ्यूजिंग वर्ड्स का यूजेज जानना बहुत ही ज़रूरी है। जब तक आप यूजेज नहीं जानेंगे तब तक आप डबल फिलर और क्लोज टेस्ट जैसे क्वेश्चंस में आप बेहतर नहीं कर पाएंगे। तो आइए हम लोग देखते हैं कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड्स की ओर। एक वर्ड है उत्सुक, जागरूक, इच्छुक, उत्सुक। उत्सुक के लिए इंग्लिश में बहुत सारे वर्ड्स हैं, ईगर, क्यूरियस, इंक्विजिटिव और इंपेशेंट। इन सभी का अर्थ उत्सुक के अर्थ में ही होता है। But where should we use eager, where should we use curious, where should we use inquisitive and where should we use impatient? तो देखिए, किसी कार्य को करने अथवा किसी वस्तु के पाने के अर्थ में उत्सुक की अंग्रेजी जो होगी वो ईगर होगी। कोई चीज हम पाना चाहते हैं, कोई कार्य हम करना चाहते हैं, उसके लिए हम उत्सुक हैं, तो उस उत्सुक की अंग्रेजी जो होगी वो ईगर होगी। कुछ सीखने के अर्थ में यदि हम उत्सुक हैं तो कुछ सीखने के अर्थ में उत्सुक की अंग्रेजी क्यूरियस या इंक्विजिटिव होगी। यदि धैर्य का अभाव हो, धैर्य नहीं है किसी के पास इसलिए वो उत्सुक है, तो उस समय उत्सुक की अंग्रेजी इंपेशेंट होगी। For example, he is eager to do this work, यानी वह इस कार्य को करने का इच्छुक है, उत्सुक है, इस कार्य को करने के लिए वो उत्सुक है। तो यहां पर कोई काम करने के प्रति वो उत्सुक है, तो यहां पर किसी कार्य को करने के लिए यदि कोई व्यक्ति उत्सुक रहेगा तो उसके लिए क्या डालेंगे हम? ईगर डालेंगे। इसलिए he is eager to do this work, he is eager to do this work. He is impatient यहां पर नहीं हो सकता, he is inquisitive यहां पर नहीं हो सकता, he is curious यहां पर नहीं होगा। क्या होगा? He is eager to do this work. Next एक सेंटेंस है, he is an inquisitive और क्यूरियस स्टूडेंट। क्यों यहां पर इंक्विजिटिव और क्यूरियस स्टूडेंट हुआ? क्योंकि स्टूडेंट कुछ सीखने के प्रति जागरूक होता है, उत्सुक होता है, इसलिए उत्सुक की अंग्रेजी या जो होगी यहां पर वो इंक्विजिटिव होगी या क्यूरियस होगी, क्योंकि यहां पर है लिखा हुआ कुछ सीखने के अर्थ में यदि कोई व्यक्ति उत्सुक होता है तो वो क्यूरियस भी हो सकता है और इंक्विजिटिव भी हो सकता है, यानी वहां क्यूरियस भी हम पुट कर सकते हैं और इंक्विजिटिव भी वहां पुट कर सकते हैं।
नेक्स्ट है he is impatient for result. He is impatient for result, यानी वो रिजल्ट के लिए एकदम उत्सुक है, यानी उसको धैर्य नहीं है, उसके पास पेशेंस नहीं है, उसको लग रहा है कब जल्दी रिजल्ट आए। तो इस अर्थ में यदि उत्सुक है वो, पेशेंस के अभाव के अर्थ में यदि कोई उत्सुक है तो उसके लिए, उस वर्ड के लिए, उत्सुक के लिए अंग्रेजी जो होगी वो इंपेशेंट होगी। इंपेशेंट का ऐसा जनरल मीनिंग होता है अधीर, यानी वो इसके पास पेशेंस नाम का चीज नहीं है, लेकिन यहां उत्सुक वर्ड भी हम हिंदी में डाल सकते हैं। तो इस तरह से उत्सुक की अंग्रेजी जो होगी इंपेशेंट होगी। नेक्स्ट वर्ड हम आपके पास लेकर आए हैं उदार। उदार वर्ड जो है इसके लिए बहुत तरह के इंग्लिश में वर्ड्स हैं। <coughs> उदार हो सकता है या दयालु कह सकते हैं उसको हम लोग। तो उदार या दयालु के अर्थ में हम काइंड लिख सकते, लिबरल लिख सकते और जेनरस लिख सकते। But where should we use kind? लेकिन काइंड कहां यूज करेंगे, लिबरल कहां यूज करेंगे, जेनरस यूज कहां करेंगे? वो एक काइंड आदमी है, काइंड हार्टेड आदमी है, वो लिबरल है, वो जेनरस है। लेकिन कब हम जेनरस यूज करेंगे, कब लिबरल यूज करेंगे और कब हम काइंड यूज करेंगे? तो देखिए, यदि किसी व्यक्ति या प्राणी के प्रति दया के अर्थ में यदि यूज किया जाए तो किसी व्यक्ति या प्राणी के प्रति यदि दया के अर्थ में दयालु की अंग्रेजी या उदार की अंग्रेजी काइंड होगी। दूसरा, यदि किसी व्यक्ति का कोमल स्वभाव है, स्वभाव से ही वो कोमल है, तो उस समय उदार की अंग्रेजी लिबरल या जेनरस होगी। For example, he is generous और लिबरल बाय नेचर, वो स्वभाव से ही दयालु है, वो स्वभाव से ही उदार है, तो उस समय उदार की अंग्रेजी जो होगी वो जेनरस भी हो सकती है और लिबरल भी हो सकती है, क्योंकि स्वभाव के अर्थ में, कोमल स्वभाव के अर्थ में यदि उदार की अंग्रेजी यूज करनी हो हमको, तो हम जेनरस भी यूज कर सकते हैं और लिबरल भी यूज कर सकते हैं। He is kind to me, यहां पर he is generous to me यदि हम यहां लिखेंगे तो रॉन्ग हो जाएगा। क्यों? क्योंकि किसी व्यक्ति के प्रति यदि दया की भावना यदि हम रखते हैं तो उस अर्थ में उदार या दयालु की अंग्रेजी काइंड होगी, तो he is kind to me correct होगा। नेक्स्ट वर्ड है उदास या दुखी, खिन्न, उदास। तो उदास और दुखी की बहुत सारी अंग्रेजी यहां पर है, बहुत सारे इंग्लिश में वर्ड्स हैं। Sad का भी यूज हम लोग करते हैं, डिजेक्टेड का भी यूज करते हैं, इंडिफरेंट का भी यूज करते हैं और डिसइंटरेस्टेड का भी यूज करते हैं। सभी का मतलब एक तरह से उदास, उदासीन, दुखी, खिन्न, मायूस। तो किस सेंस में हम सैड यूज करेंगे, किस सेंस में हम डिजेक्टेड यूज करेंगे, किस सेंस में हम इंडिफरेंट यूज करेंगे और किस सेंस में हम डिसइंटरेस्टेड यूज करेंगे। तो आइए आपके सामने एक्सप्लेनेशन है। साधारणतः उदास, जनरल रूप में, जनरली कोई आदमी उदास है जनरल पर्पस से, तो उस समय उदास की अंग्रेजी सैड। जनरली किसी को हम देखते हैं भाई कोई उदास है, how are you sad, why are you sad, तो उदास क्यों है? तो जनरल सेंस में हम उदास की अंग्रेजी क्या लिखते हैं? Sad. यदि कोई व्यक्ति हतोत्साह फील कर रहा है उस समय उदास के लिए जो वर्ड हमको डालना हो उसमें क्या डालेंगे? डिजेक्टेड। तीसरा, किसी वस्तु में, किसी व्यक्ति में, किसी चीज में दिलचस्पी ही किसी व्यक्ति को नहीं है, तो दिलचस्पी के अभाव के अर्थ में यदि उदास की अंग्रेजी हमको डालना हो तो हम क्या डालेंगे? इंडिफरेंट भी डाल सकते हो, डिसइंटरेस्टेड भी डाल सकते हैं और इंडिफरेंट भी डाल सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, वो बहुत उदास मालूम पड़ता है, वो बहुत उदास मालूम पड़ता है, he appears very sad. ये जनरल सेंस में यूज किया गया है, he appears very sad. Next है he is dejected because of his failure, वो फेल हो गया इसलिए उदास हो गया, तो he feels dejected. तो यहां पर डिजेक्टेड यहां पर यूज क्यों किया गया? क्योंकि डिजेक्टेड का अर्थ हम डिजेक्टेड वर्ड का यूज वहां करते हैं जब हतोत्साह हो जाए, तो रिजल्ट खराब हुआ इसलिए वो हतोत्साह हो गया, और हतोत्साह के अर्थ में यदि हमको उदास या दुखी की अंग्रेजी डालनी हो तो हम क्या डालेंगे? Dejected. He is sad because of his failure नहीं, he is dejected because of his failure. Next है he is indifferent और डिसइंटरेस्टेड टू मी, वो मेरे प्रति उदास है, वो मेरे प्रति दुखी है, वो मेरे प्रति दुख की भावना रखता है, तो he is indifferent भी हो सकता है, डिसइंटरेस्टेड भी हो सकता है। क्यों? क्योंकि किसी व्यक्ति के प्रति दिलचस्पी नहीं है, किसी चीज के प्रति दिलचस्पी नहीं है, तो उस समय दिलचस्पी नहीं रहने के अर्थ में उदास की अंग्रेजी जो होगी वो इंडिफरेंट हो सकती है और डिसइंटरेस्टेड हो सकती है। नेक्स्ट वर्ड हमारा है उद्देश्य या लक्ष्य या अभिप्राय। जो भी उद्देश्य, लक्ष्य, अभिप्राय सभी सिनोनिम्स ही हैं। इन सभी की जो अंग्रेजी एम भी कहीं लिख सकते हैं, कहीं ऑब्जेक्ट लिख सकते हैं, कहीं पर्पस लिख सकते हैं, कहीं व्यू लिख सकते हैं, बट कहाँ लिखेंगे एम, एम कहाँ लिखेंगे, ऑब्जेक्ट कहाँ लिखेंगे, पर्पस कहाँ लिखेंगे, व्यू कहाँ लिखेंगे, ये सब बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आइए, एम का यूज कहाँ होगा, एम और ऑब्जेक्ट का यूज कहाँ होगा? जब लक्ष्य के अर्थ में यदि उद्देश्य की अंग्रेजी लिखना हो तो, यदि लक्ष्य की बात हो उस समय उद्देश्य की अंग्रेजी जो होगी वो एम या ऑब्जेक्ट होगी। विचार या भावना के अर्थ में यदि उद्देश्य की बात हो, विचार या भावना से रिलेटेड उद्देश्य की बात हो, यानी कोई विचार के अर्थ में उद्देश्य, किसी भावना के अर्थ में उद्देश्य की अंग्रेजी हमको डालनी हो तो हम क्या डाल सकते हैं? व्यू। तीसरा हमारे पास है किसी के कहने का मतलब किसी के करने के पीछे, यानी कोई काम करने के पीछे, सॉरी, कोई काम करने के पीछे, कोई काम करने के पीछे इरादा यदि है, कोई काम करने के पीछे यदि इरादा है तो उस इरादा के अर्थ में उद्देश्य की अंग्रेजी जो होगी हमारी वो पर्पस होगी। फॉर एग्जाम्पल, पहला क्या कह रहा है, what is your aim और object of your life. What is your aim, what is your aim और ऑब्जेक्ट ऑफ your life. तुम्हारे लाइफ का क्या उद्देश्य है, तुम्हारे लाइफ का क्या लक्ष्य है। तो लक्ष्य के अर्थ में उद्देश्य की अंग्रेजी यहां एम भी हो सकता, ऑब्जेक्ट भी हो सकता।
He goes to a school with a view to being called student. वो स्कूल जाता है लेकिन किस व्यू से, किस विचार से? तो विचार या भावना के सेंस में उद्देश्य की अंग्रेजी जो होगी क्या होगी यहां पर? व्यू। विचार या भावना के अर्थ में जो उद्देश्य की अंग्रेजी होगी वहां पर क्या होगी? व्यू। नेक्स्ट देखिए, what is the purpose behind the work. इस काम के करने के पीछे क्या उद्देश्य है? तो यहां पर कोई काम करने के पीछे यदि उद्देश्य की बात हो, तो कोई भी काम करने के पीछे यदि उद्देश्य के अर्थ में हमको इंग्लिश वर्ड डालना हो तो क्या डालेंगे हम? पर्पस। क्योंकि किसी भी काम के करने के पीछे जो उद्देश्य होता है उस उद्देश्य के लिए पर्पस वर्ड का यूज किया जाता है। तो दोस्तों, यदि आपको यह वीडियो पसंद आ रहा हो तो इसे आप लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अधिक से अधिक अपने स्टूडेंट्स, अपने फ्रेंड्स के बीच शेयर करें। Thank you.